नमस्कार मेरा नाम है विमल और मैं एक finance professional हूँ आज की वीडियो काफी ज्यादा important है क्योंकि आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप बिना investments किये कैसे आप बिना shares में investments के बाड़ा सुर रुपे तक कमा सकते हैं मैं यहाँ पर investments करके इन पर returns कमाने की बात नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ पर कह रहा हूँ आपको मिलेंगे बाड़ा सुर रुपे अगर आप इस तरीके का use करते हैं तो तो आज की वीडियो जो है वो काफी ज्यादा important हने वाली है इसलिए हमेशा की तरी इस वीडियो को कर देना like, share और इसके साथ साथ अगर आप चैनल पर नए हूँ तो इस चैनल को कर दो subscribe इससे पहले मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है investments के ऊपर, finance के ऊपर, personal finance के ऊपर जिसमें मैंने आपको कहा है कि अगर आपको share market में investments करना है तो यहाँ पर आपके पास demand account होना बहुत ज़रूरी है आखिर कोई share market में investments क्यों नहीं करेगा यहाँ पर काफी अच्छे खासे returns मिलते हैं और यहाँ पर काफी सारी opportunities मिल जाती है अपने savings पर अच्छे खासे returns कमाने की तो यहाँ पर हर किसी को share market में investments करना चाहिए और अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो यहाँ पर सिर्फ 3% लोग share market में investments करते हैं actively मैंने personally खुद भी share market में investments किया है equities में, shares में, mutual funds में मैंने market में काफी सारी companies के stock brokers को analyze किया लेकिन यहाँ पर upstocks के platform पर एक unique चीज है कि आप single platform पर सब कुछ कर सकते हो upstocks में आप single platform पर सब कुछ कर सकते हो, आप equities में investments कर सकते हो, आप mutual fund में investments कर सकते हो, आप digital gold में investments कर सकते हो और इसके साथ-साथ आप यहाँ पर investments कर सकते हो, IPO में भी free of cost upstocks में सबसे अची चीज मुझे यह लगे इसका upstocks का platform, जो internet के लिए मैं platform यूज करता हूँ, वो काफी unique है और काफी simple है, समझ में आता है अगर मैं मोटे-मोटे शब्दों में कहूँ, तो अगर आप investments करना start कर रहे हैं और newcomers है stock market में, तो upstocks is the best platform for you to understand things related to stock market क्योंकि यह ज्यादा complicated नहीं है, यह मैं अखेला नहीं कहता हूँ, यह मेरे clients का experience कहता है, यह मेरे clients का feedback कहता है, जो upstocks को use कर रहे हैं काफी साथ से अगर आप 1200 रुपे कमाना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपको upstocks के साथ demand account उपन करना पड़ेगा, demand account उपन करने का process काफी simple है, आपको description में link मिल जाएक, demand account उपन करने के लिए वहाँ पर जाकर आपको demand account उपन करना है, वो भी अभी फिलाल free of cost है, आपको demand account उपन करने के किसी भी तरीके के charges पे करने के जोरत नहीं पड़ेगी, 1200 रुपे कमाने का दूसरा step, upstocks के refer and earn program से currently आप 1200 रुपे कमा सकते हो, अगर आप अपने friend को refer करते हैं, या आपने किसी दोस्त को refer करते हैं, upstocks को install करवाते हैं, account उपन करवाते हैं, तो यहाँ पर आपको initially मिलेंग upstocks में account open करवाने के लिए, तो यहाँ पर आप कमा सकते हो, 1200 रुपे के असपास, यहाँ पर आपको कुछ महनत करने के ज़रूरत हैं, ना आपको investments करना है, आपका demand account भी free of cost खुलता है, तो आप यहाँ पर किसी को refer करवा सकते हैं, share market में investments करना भी, demand account open करने जितना आसान है अगर आप यहाँ पर अपनी strategy बरोबर लगाते हो, आप proper check out करके investments करते हो, तो आप अपनी investments पर काफी अच्छे खासी return generate कर सकते हो, इसकलाब अगर आप मेरे reference से demand account open करते हैं, upstocks के साथ, तो यहाँ पर मेरे team जो हैं आपको support करेगी कि कैसे investments करना है, और किस तरीके से आपक investments करना चाहिए, इसकलाब आप हमारे telegram channel को भी free of cost जोइन कर सकते हो, जहाँ आपर आप मेरे reference से demand account open करते हैं, तो यहाँ पर जब आप investments करेंगे, तो आपको guidance मिल जाएगा, इसके साथ-साथ आपकी investments की investment ही हो जाएगी, आज की video को यही पर खतम करते हैं, hope करता हूँ कि आज upstocks से आप 1200 रुपए कैसे कमा सकते हैं, upstocks बिना किसी investments के 1200 रुपए तक कमाने का मौका दे रहा हैं, और future मैं से काफी सारे offers आते रहेंगे, तो यहाँ पर आपको upstocks के team को ज़रूर join करना चाहिए, upstocks के साथ demand account ज़रूर open करना चाहिए, क्योंकि as a upstocks authorized person, मैं आपको यह नए topic के साथ, एक interesting topic के साथ, इसके आगे वाली session में हम लोग बात करेंगे कि कैसे upstocks के platform का आप use कर सकते हो, long term investments के लिए इसके साथ-साथ, intraday के लिए कैसे use कर सकते हो, इसके साथ-साथ मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कैसे आप IPOs और mutual fund के लिए apply कर सकते हो, तो आगे आ